Welcome back to our YouTube channel. YouTube channel में आपका स्वागत है। डियर फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए एक अपडेट लेके आए हैं। अपडेट इस तरह से है कि बहुत बड़ी रिक्रूटमेंट होने जा रही है और ये जब 2018 में एक डिसीजन आया था कि फ्रीज़ किया गया है पोस्ट्स को टेन प्लस टू के लिए भी, टीचर पोस्ट्स के लिए भी, और आगे जो है रिक्रूटमेंट नहीं होगी 10-15 साल तक, लेकिन अचानक से ही एक ऑर्डर जो है वो गवर्नमेंट की तरफ से आता है और वो डायरेक्टर्स बहुत जो है वो जम्मू एंड कश्मीर, उन तो दोनों डायरेक्टर्स को हिदायत दी जाती है कि आप लोग आइडेंटिफाई कर लीजिएगा टेन प्लस टू के लेक्चरर पोस्ट्स को। चलिए हम डिटेल में पढ़ लेते हैं इस चीज़ को। यहाँ पे आप इस चीज़ को देख लीजिएगा। मैंने जैसे पहले ही आपको कहा कि the government has asked the directors of school education department Jammu and Kashmir, यानी दोनों डायरेक्टर्स को, जम्मू में भी और कश्मीर में भी, to identify and submit the subject and district wise vacancies of lecturer posts that are lying vacant in government higher secondary schools. यानी अगर गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल्स की बात हो रही है, हायर सेकेंडरी, तो टेन प्लस टू लेक्चरर पोस्ट्स की यहाँ पे जो है वो भरपाई की जाएगी, एक तरह से इनको आइडेंटिफाई किया जाएगा और उसके बाद आपको पता चलेगा कि कितने कोर्सेज, सॉरी, कितने पोस्ट्स आप तक मिलेंगे। सो, ये एक आइडेंटिफाई करना है बोथ रीजन। जैसे मैंने आपको कहा कि आ, कि कहा गया है कि both regions, both regions to identify vacancies of 10 plus 2 lecturers in various subjects। यानी एक सब्जेक्ट के मुतालिक बात नहीं की गई है, बहुत सारे सब्जेक्ट्स के रिलेटेड बात की गई है। अब ये ऐसा क्यों किया गया? क्योंकि बहुत सारी ये कहा गया है कि रिप्रेजेंटेशंस आ गई थी अनएम्प्लॉयड स्टूडेंट्स की, जो जिन्होंने पीजी किया हुआ है, किसी ने हिस्ट्री में, किसी ने इकोनॉमिक्स में, किसी ने केमिस्ट्री में, किसी डिफरेंट जो भी हर एक ने अपनी अपनी सब्जेक्ट में पीजी किया है, तो उनकी तरफ से एक रिप्रेजेंटेशन आई थी और इसकी वजह से जैसे मैंने आपको शुरुआत में ही कहा कि इसको फ्रीज़ किया गया था लेक्चरर पोस्ट्स के लिए को भी और टीचर पोस्ट्स को भी। सो ये एक अपडेट है। उसके बाद फिर यहाँ पे भी अगर मैं आपको यहाँ पे जो मैंने आपको पहले स्टार्ट में कहा, he further said that as per the SAC decision, जो सैक ने एक आर्डर लिखा निकाला गया था कि उसमें जो है वो आपको फ्रीज़ किए गए थे कुछ पोस्टर्स को, और फिर जो भी था वो एक लंबा प्रोसीजर था, उसको हमें देखना नहीं है। लेकिन हाँ, एक गुड न्यूज़ ये है कि आने वाले समय में, चाहे फिर इसमें एक महीना लगे, दो महीने लगेंगे, तीन महीने लगेंगे, चार महीने लगेंगे, एक गुड न्यूज़ आने वाली है। और डेफिनेटली मैं ये कहूँ मैं ये कहूँगा कि पोस्ट्स अगर इस वक्त वैकेंट की हम बात करेंगे ना, पिछले चार पाँच सालों में हायर सेकेंडरीज़ को भी जो है वो किस हाई स्कूल्स को अपग्रेड किया गया, स्कूल्स को अपग्रेड किया गया है और न्यू एजुकेशन पॉलिसी के को भी लाया गया है, उसके, उसको लागू भी किया गया है। तो मैं अगर यहाँ पे अपनी तरफ से एजम्पशन लगाऊंगा कि कितने पोस्ट्स आने चाहिए, मुझे लगता है कम से कम अगर गवर्नमेंट को ये प्रोसीजर करना है तो एक तरह से एक अच्छा एक हेवी पैकेज मिलना चाहिए इस वक्त स्टूडेंट्स को, एक यूथ को जो पीजी करके बैठे हुए हैं, बीएड करके बैठे हुए हैं। ख़ासतौर पर मैं पीजीज़ की बात करूँगा क्योंकि टेन प्लस टू लेक्चरर तो पीजी होल्डर्स ही जहाँ पे एडजस्ट हो जाएंगे और जिन्होंने भी ये किया हुआ है तो उनको एक गुड न्यूज़ हमारी तरफ से और गवर्नमेंट की तरफ से भी मिल रही है। सो आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगा, चैनल में अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। Thank you very much.